नमस्कार and very good evening to all of you. कैसे हैं सब लोग? I hope so आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए एक बार फिर से मैं धर्मवीर आप सब लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार techpur By Exampuur पर। तो जल्दी से एक बार सभी लोग आ जाएंगे। That means आज स्टार्ट करने वाले हैं अच्छा सा टॉपिक जिसका नाम है Fillet weld. तो आप लोगों को सभी को पता है machine design machine design हमारा चला हुआ है। आज तीसरा डे है। कल हम लोगों ने सॉरी सेकंड डे है शायद मे बी आज। तो आज मैं आज लोग अब मैंने कल आप लोगों को Fillet weld के बारे में कुछ बता दिया था। आज और इंपॉर्टेंट टर्म्स मैं Fillet weld के बारे में आपको बताऊंगा। सभी लोग शेयर कर दीजिए ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल्स हम लोगों के साथ जुड़ सके। ठीक है, कल हम लोगों ने बेटा Fillet weld देखा। Fillet weld के मैंने आप लोगों को दो पार्ट बताए थे। एक Fillet weld आपका होता है पैरेलल Fillet weld, एक आपका होता है ट्रांसफर Fillet weld. ठीक है, मैंने आप लोगों को कल Fillet weld बताया। एक पैरेलल Fillet weld होता है, एक आपका होता है ट्रांसफर Fillet weld, राइट। फिर कल हम लोगों ने थोड़ा सा पैरेलल Fillet weld के बारे में डिस्कशन किया। तो जो पैरेलल Fillet weld के बारे में जो हम लोगों को देखना था वो आप लोगों ने क्या क्या देखा, आप लोगों को याद करने वाली जो बातें थी पैरेलल Fillet weld की, वो आपकी कौन कौन सी बातें आप लोगों को याद करनी थी। सबसे पहले कि हमारे पास maximum strength of parallel fillet weld क्या आएगा, maximum strength of parallel fillet weld क्या आएगा, वो हमारा था इस zero seven zero seven T into L into what, into wall. बोला sir there is a tau permissible, right. ठीक है, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो हमारा मैक्सिमम स्ट्रेस इंड्यूस्ड होता है इन पैरेलल Fillet weld, जो मैक्सिमम स्ट्रेस आपका इंड्यूस्ड होता है वो कहां पर इंड्यूस्ड होता है, थीटा। आपको थीटा बताना था, तो थीटा आपका मैक्सिमम स्ट्रेस इंड्यूस कहां पर होता है, बोला सर हमारा 45 डिग्री पर होता है। कितने पर, there is a 45 degree Celsius पर, राइट। तीसरा हमारा था कि अगर हम एच, एच आपने देखा था, that means there is a throat thickness, there is a throat thickness और it is the minimum thickness. और मैंने आप लोगों को बता दिया था it is the minimum thickness of the weld. अगर आप लोगों को याद हो, it is the minimum thickness of the weld. क्या बेटा, it is the minimum thickness of the weld. तो ये हमारे पास कितनी आएगी, अगर ये आप कैसे निकालते थे, बोला सर ये हम निकालते थे H sine theta cos theta. और थीटा जब आप 45 डिग्री पुट करेंगे तो ये हमारे पास कितना आता था, बोला सर 0.707 टी हमारा आ जाता था। तो ये इंपॉर्टेंट बातें थी जो आप लोगों को पैरेलल Fillet weld के बारे में याद रखनी थी। I hope so आपको सभी को ये बातें याद होंगी। क्लियर है? चलिए अब मैं चलता हूं नेक्स्ट पार्ट पर। अब मैं चलता हूं नेक्स्ट पार्ट पर। तो हमारा जो टॉपिक होगा वो अब दूसरा टॉपिक होगा, मेरा दूसरा पार्ट, जिसका नाम होगा क्या, trans transverse fillet weld. Transverse fillet weld, that means transfer fillet weld, right, जैसे टी एफ डब्ल्यू, क्योंकि बार बार मैं इसको यहां पर इस तरीके से नहीं लिखूंगा। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सर ट्रांसफर Fillet weld किसको बोलते हैं। तो ट्रांसफर Fillet weld मैंने आपको लोगों को बताया था कि the load acting what, perpendicular या पैरेलल, परपेंडिकुलर या पैरेलल। बोला सर, बोला सर अगर हमारा load acting, right, acting perpendicular to weld, perpendicular to weld, अगर आपका जो लोड एक्ट कर रहा है वो अगर परपेंडिकुलर एक्ट कर रहा है तो हम लोग बोलेंगे it is a transfer fillet weld. ठीक है, तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं दो फिगर आप, मैं आप लोगों के सामने बनाऊंगा, वो दोनों ही आपके सामने कैसे होंगे, पर ट्रांसफर Fillet weld हो गए। जैसे सबसे पहला हम लोग देख लेते हैं, देखिएगा जरा, दो चीजें मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक ठीक है। ये आपके पास प्लेट है, ये आपके पास प्लेट है, इस प्लेट के अंदर सपोज that हम बोलते हैं ये हमारे पास लोड लगा हुआ है P और ये आपका लोड लगा हुआ है क्या, P। ठीक है, तो that means अगर मेरा बच्चा इन दोनों को हम अगर जोड़ रहे हैं तो ये हमारा क्या हो जाएगा, that means there is a weld. ये क्या होगा आपका वेल्ड, ये आपका क्या है, बोला sir this is the weld, right. एक और एक और डायग्राम मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं। सपोज that आप लोगों ने देखा होगा टी जॉइंट्स, आप लोगों ने देखा होगा there is a T joints. तो अगर हम एक प्लेट को दूसरी प्लेट पर ऐड करते हैं, एक प्लेट को दूसरी प्लेट पर ऐड करते हैं, तो यहां पे आप लोगों ने देखा होगा that means there is a T joints. तो यहां पर हम क्या कर देंगे, ये हमारा हो जाएगा, that means क्या हो जाएगा, there is double T joint, right. तो ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास लोड लग रहा है, यहां से हम एक लोड लगा दें तो that means ये भी हमारा क्या हो जाएगा P, ये भी हमारा क्या हो जाएगा P, right. तो ये दोनों ही आपके क्या हैं, दोनों ही बेटा आपके क्या हैं, दोनों ही गुरुदेव हमारे कैसे हैं, these are the transfer fillet weld. कैसे वेल्ड होंगे दोस्तों, these are the transfer fillet weld. Clear है आप लोगों को, क्लियर हो गया ना? बोला हाँ sir, these are the transfer fillet weld हम इसको बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अब मैं क्या करता हूं मेरा बच्चा, अब मैं क्या करता हूं, अब मुझे जो चाहिए, मुझे क्या करना है, अब हम इसकी एनालिसिस करते हैं कि जो हमारा ट्रांसफर Fillet weld जो होगा उसके अंदर हमारे जो स्ट्रेस इंड्यूस्ड होगा वो कितने डिग्री पर होगा और जो मैक्सिमम स्ट्रेस होगा वो कितने डिग्री का होगा और उसकी जो स्ट्रेंथ होगी उसका क्या फॉर्मूला होगा। जैसे आप लोगों ने पैरेलल फिलेट के लिए किया वैसे ही हम लोग क्या करते हैं, ट्रांसफर फिलेट के लिए भी यूज करते हैं और this is the very important, right. चलिए, तो अब मैं, मैं यहां से अगर आपको देखता हूं कि अगर मैं क्या करूंगा, सबसे पहले बेटा मैं इस कॉर्नर को ले लेता हूं। सबसे पहले मैं क्या करता हूं, इस वेल्डेड जॉइंट को ले लेता हूं। अगर मेरा बच्चा मैं इस वेल्डेड जॉइंट को लेता हूं, अगर मेरे बच्चे मैं इस वेल्डेड जॉइंट को लेता हूं तो मेरे पास कुछ एनलार्ज व्यू हम इसका बना लेते हैं। इसका हम एक एनलार्ज व्यू आपके सामने बना लेता हूं, हमारे पास एक व्यू बन जाएगा ये आपका, राइट। तो ये हमारी क्या बनती है, मैंने आप लोगों को बता, बताया था, it is a right, it is a right angle triangle ना, it is a right angle triangle. क्या है, it is a right angle triangle. तो ये आपका क्या है बेटा, it is a right angle triangle, it is a right angle triangle जिसकी दोनों साइड्स बराबर होती हैं, राइट, ठीक है। दूसरा पार्ट अगर हम बात करें, दूसरी पार्ट अगर हम देखें तो ये आपका क्या है, बोला sir this is the minimum thickness, this is the minimum thickness. ये आपकी क्या है जिसको आप बोलते हो एच, ये आपकी क्या हो जाएगी, there is a H. इसको हम लोग आगे थोड़ा सा एक्सटेंड कर देते हैं, ठीक है, राइट, क्योंकि यहां हम लोगों को कुछ चीजें चाहिएगी। इसको हमने बोला that means there is a throat thickness और that is what, that means there is a minimum thickness of the weld, right, clear है, ठीक है। अब मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूं बेटा, इसके अंदर हम दो पार्ट से चीजों को देख सकते हैं, दो पार्ट से चीजों को देख सकते हैं। एक हमारे पास जो लोड लगा मेरा बच्चा, एक आपके पास लोड कैसा लगा, बोला sir this is the perpendicular. और एक अभी मैंने जो आप लोगों को दिखाया था, एक अभी जो मैंने आप लोगों को दिखाया था ये वाला वेल्ड, ये वाला वेल्ड, तो यहां पर हम क्या कर देंगे, ये हमारे पास इसकी डायरेक्शन हो जाएगी, ये मेरे पास इसकी डायरेक्शन हो जाएगी, हाँ या ना? बोला हाँ सर ये इसकी डायरेक्शन हो जाएगी। क्लियर है? तो जरा मैं अब अगर देखूं, मैं क्या करता हूं, यहां पर एक लोड लगा देता हूं, that means इस लोड को मैंने बोला क्या, P, इस लोड को मैंने बोला क्या, P, right. तो मैंने इसको बोल दिया लोड P। ऐसा नहीं है कि सर आप इसी को ले सकते हो, मेरा बच्चा एक लोड मैं यहां भी लगा सकता हूं। That means अगर मुझे परपेंडिकुलर है, ये भी बेटा आपका वेल्ड के परपेंडिकुलर होगा, ये वाला भी एक्सिस आपका वेल्ड के परपेंडिकुलर होगा, और अगर मैं एक एक्सिस यहां पर भी लेता हूं तो मैं बोलना चाहता हूं ये भी आपका क्या होगा, वेल्ड के परपेंडिकुलर होगा। हाँ या ना, एक बार मुझे देखकर बताइए। ये दोनों जो एक्सिस मैंने कंसीडर किए, ये जो दोनों एक्सिस मैंने कंसीडर किए, मैं बोलना चाहता हूं दोनों ही परपेंडिकुलर होंगे, हाँ या ना, एक बार जल्दी से बता दीजिए, दोनों ही परपेंडिकुलर होंगे या नहीं? कुछ समझ में आ रहा है that mean जो मैं बताना चाह रहा हूं, एक बार बता दीजिए, क्योंकि फिर मैं आगे चलूंगा मेरा बच्चा। ये वाला लोड और ये वाला लोड, that mean बोलना चाहता हूं दोनों ही परपेंडिकुलर होंगे, हाँ या ना?
एक बार बता दीजिए। लक्की भाई यस, बाकी लोग हरिए पार्टिसिपेट कीजिए मेरे दोस्त। हाँ सर, तो हम कह सकते हैं सर ये दोनों ही परपेंडिकुलर होंगे, राइट, ठीक है। चलिए अब हम मैं अब मैं यहां पर इसको मैं रब कर देता हूं, मैं अब आपको कुछ दिखाना चाहता हूं, आप देखने की कोशिश कीजिएगा। बोला सर अब जब ये वेल्ड, ये हमारा क्या है, ये लोड लग रहा है परपेंडिकुलर, ये हमारा लोड है, और ये आपके पास क्या है, there is a throat thickness. ये आपका क्या है, बोला सर थ्रॉट थिकनेस। जब थ्रॉट थिकनेस आप लोगों को पता है, आप लोग क्या कर रहे हैं, आप लोग क्या कर रहे हैं, बोला सर मुझे क्या चाहिए, मुझे मैक्सिमम स्ट्रेस, मुझे पता करना है कि मेरा मैक्सिमम स्ट्रेस जो इंड्यूस होगा इन ट्रांसफर Fillet weld वो कितना होगा, मैक्सिमम स्ट्रेस, शियर स्ट्रेस इस ट्रांसफर Fillet weld के अंदर कितना होगा, मुझे ये देखना है, राइट। बोला हाँ। अब मैक्सिमम के लिए आपको एरिया क्या चाहिए, आपको एरिया मिनिमम चाहिए, आपको एरिया क्या चाहिए, मिनिमम। और एरिया जो मिनिमम होगा वो आपका क्या होगा, बोला sir there is H into, sorry H into L, क्योंकि आप लोगों को पता है एच आपका क्या होगा, मिनिमम थिकनेस, और आपकी क्या होगी पूरी की पूरी लेंथ। तो मैं बोलना चाहता हूं गुरुदेव ये हमारा क्या हो जाएगा, that means इसकी लेंथ हो जाएगी, ये हमारा हो जाएगा एरिया मिनिमम, राइट। बोला area minimum is right, clear है। तो मैं बोलना चाहता हूं बेटा ये जो लोड है, ये जो लोड है आप लोग देख रहे हो, आप लोग देखते हो कि परपेंडिकुलर और पैरेलल हम लोगों को लेकर चलना है, राइट। तो अब मैं बोलना चाहता हूं, अब इस लोड को अगर मैं इस थिकनेस पर देखूं, ये जो थ्रॉट थिकनेस है इस पर अगर देखूं तो आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा। इस थिकनेस पर अगर मैं लोड लगा रहा हूं तो ये लोड ना तो इसके पैरेलल है और ना ही इसके परपेंडिकुलर है। ये लोड ना तो इसके पैरेलल है और ना ही इसके परपेंडिकुलर है। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। बोला नहीं सर, ना तो इसके परपेंडिकुलर ना ही इसके पैरेलल। क्यों, आप निकाल रहे हो क्या, निकाल रहे हो क्या? बोला सर मैं इसके अंदर ये निकाल रहा हूं कि मुझे एरिया मिनिमम चाहिए, राइट। चलो तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा बेटा, मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा। तो मैं इसको क्या करूंगा, तो मैं इसको क्या करूंगा बेटा, इसको इस, इस लोड को मुझे चाहिए या तो पैरेलल हो या वो पैरेलल। इस लोड के दो कंपोनेंट ले लूंगा। तो लोड के दो जो कंपोनेंट होंगे, वो लोड के दो जो कंपोनेंट होंगे, एक आपका कंपोनेंट होगा बच्चा ये वाला कंपोनेंट, और एक आपका जो कंपोनेंट होगा, एक आपका कंपोनेंट होगा ये वाला कंपोनेंट, एक आपका कंपोनेंट होगा ये वाला, एक आपका कंपोनेंट होगा ये वाला। मैं कहना चाहता हूं क्या बेटा, इस लोड के मैंने क्या किए, दो कंपोनेंट ले लिए, एक कंपोनेंट उसके पैरेलल है और एक कंपोनेंट उसके परपेंडिकुलर है। इसको मैंने क्या बोला, बोला sir it is the PS, it is the shear load, और इसको मैंने क्या बोला, बोला sir it is the normal load. एक जब आप इस पी के दो कंपोनेंट करेंगे, जब इसके आपके दो, दो कंपोनेंट आप इसके करेंगे, तो मैं बोलना चाहता हूं पीएन और पीएस आपके दो लोड आ जाएंगे। बोला सर यहां से that means clearly चीजें विजिबल नहीं हो रही हैं, क्लियरली चीजें विजिबल नहीं हो रही। तो मैं आपको कुछ दिखाना चाहूंगा बेटा, इसका मैं, इसका मैं एक थ्री डी व्यू बनाता हूं, उस थ्री डी व्यू को आप देखिएगा। इसका मैं एक थ्री डी व्यू बनाता हूं, उस थ्री डी व्यू को आप देखिएगा, ठीक है। चलो मैं दिखा, मैं लेकर ही आया हूं आप लोगों के लिए थ्री डी व्यू।
थ्री डी व्यू मैं बनाऊंगा, टाइम लगेगा, मैं आपके थ्री डी व्यू लेकर ही आया हूं, मैं आपको दिखाता हूं। ये रहा, क्लियर है? तो देखना जरा बेटा, देखना जरा, ये आप लोगों के सामने इसका थ्री डी व्यू दिखाई दे रहा है, दिख रहा है? तो देखना बेटा, मैंने क्या किया, मैंने क्या किया, मैंने यहां पर दो चीजें ली, मैंने यहां पर बेटा दो चीजें ली। ये आपकी क्या है? बोला गुरुदेव ये मेरी थिकनेस है टी, राइट? बोला हाँ सर ये मेरी थिकनेस है टी, क्लियर है? ठीक है। और ये जो है ये भी आपकी थिकनेस हो जाएगी टी, आइसोस्केल ट्रायंगल ना, तो सेम थिकनेस। तो मैं बोलना चाहता हूं बेटा जो आपका मिनिमम एरिया होगा, जो आपका मिनिमम एरिया होगा वो कौन सा होगा? बोला सर मेरा मिनिमम होगा एच इंटू एल, मेरा जो मिनिमम एरिया होगा वो एच इंटू एल होगा। तो मैं बोलना चाहता हूं बेटा ये आपकी एच है, ये आपकी एच है, बोला हाँ सर। ऐसे ही बेटा यहां पर भी एच होगी, ऐसे ही मेरा बच्चा यहां पर भी एच होगी। और मैं बोलना चाहता हूं ये बेटा आपका क्या होगा, ये बेटा आपका क्या होगा, ये बेटा आपका क्या होगा? बोला सर ये मेरी लेंथ होगी। तो जो मिनिमम एरिया आएगा इस फिलेट का, मैं बोलना चाहता हूं, मैं बोलना चाहता हूं बेटा वो ये एरिया आएगा। मैं बोलना चाहता हूं बेटा वो क्या आएगा? बोला सर वो ये एरिया आएगा। एक बार बता दीजिए हाँ या ना, जो मैं बोलना चाह रहा हूं वो जो एरिया आएगा that means क्या आएगा, हाँ या ना? यही एरिया होगा, that means this is the minimum area, this is the minimum area. Please एक बार डिफाइन कीजिए मेरा बच्चा, मैं आपको चीजें दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। सर क्या यहां कंप्लीट कोर्स होगा? I am new here. Pooja ji मैं देखो एक बात होती है, that means आप आई हो, पहली बात तो welcome पूजा बेटा आपका। दूसरी बात कहते हैं कि कंप्लीट कोर्स होगा, ये that means किसने कहा है कि बेटा मैं मैं ये तो कोई that means short ही नहीं देता, ये तो कोई शॉर्ट ही नहीं देता ना कि हाँ कंप्लीट होगा या ये होगा। सबसे पहले मैं पूजा बेटा आपको ये कहूंगा, आप आई हो एक दिन क्लास देखो कि आपको क्लास कैसी लगी। फर्स्ट ऑफ ऑल किसी भी ट्यूटर के पास जाते हो, किसी भी एजुकेटर that means educator के पास आप जाती हो, कोई भी डेमो लेने जाते हो, तो आप जाके क्या करते हो, आपसे ये पूछते हो कि पूरा पूरा कोर्स होगा नहीं होगा। आप उससे ये बोलोगे कि पहले दिन उसकी क्लास देखोगे, ठीक है। If you able to understand, अगर आप सोच समझ सकती हो और आपको अच्छा लग रहा है कि हाँ ये चीज होगा, उसके बाद हमारा क्वेश्चन ये आना चाहिए कि सर पूरा कोर्स होगा। तो मैं आपको बता देता हूं बेटा कि कोर्स की मैं बात करूं, जो UPPSC AE का जो सिलेबस है, मैं नहीं कहता बेटा मैं एसएससी जेई का सिलेबस पढ़ा रहा हूं, इंजीनियरिंग सर्विसेज का सिलेबस पढ़ा रहा हूं और गेट का सिलेबस पढ़ा रहा हूं। मैं जो सिलेबस पढ़ा रहा हूं वो UPPSC AE का सिलेबस पढ़ा रहा हूं, ठीक है। जो UPPSC AE में सिलेबस है वो बेटा मैं आप लोगों को करवाऊंगा, और नहीं भी करवाया है अगर एग्जाम्पल देखना चाहती हो तो बेटा मैंने रिवेटेड ज्वाइंट खत्म किया, well that means bolted joint खत्म किया, आज मेरा दूसरा दिन है वेल्डेड जॉइंट का, तो वहां से जाके आप देख सकती हो। और मैं कहना चाहता हूं UPPSC AE का सिलेबस Very good morning, very good evening guys. ठीक है, तो सॉरी फॉर द इनकन्वीनियंस बच्चा, थोड़ा सा इंटरनेट प्रॉब्लम हो गया था, आई होप सो अब ठीक हो गया होगा। ठीक है, सुन पा रहे हैं एक बार? इट इज ऑडिबल और नॉट बेटा? इट इज ऑडिबल एक बार बता देंगे। It is audible, it is audible guys? Internet चला गया था, दैट मींस वहां पर प्रॉब्लम हो गई। एक बार जल्दी से बता देंगे इट इज ऑडिबल और नॉट, फिर मैं क्लास आगे स्टार्ट करता हूं। इट इज ऑडिबल बेटा? इट इज ऑडिबल, हाँ या ना? इट इज ऑडिबल? एचएमटी शुरू करेंगे प्लीज, जल्दी करा दो एचएमटी बेटा, machine design तो कंप्लीट कर दूं, करवा दूंगा, अकेला हूं कितना करवाऊं। क्लियर? चलिए, तो मैं आपको क्या दिखाना चाह रहा था बेटा, तो अब यहां पर ये आपके पास एरिया हो गया। अब अगर आप देखते हो ये जो लोड है ये आपका लोड है पी, ये जो लोड है पी, दैट मींस इस एरिया पर, इस एरिया पर ना तो परपेंडिकुलर है ना ही पैरेलल है, ना ही परपेंडिकुलर है ना ही पैरेलल है। तो हम क्या करते हैं गुरुदेव, इस, इस लोड के दो कंपोनेंट ले लेते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता होगा बेटा ये आपका ये लोड यहां लगा था पी, ये आपका लोड यहां लगा था पी, तो हम इसके क्या करते हैं, दो कंपोनेंट ले लेते हैं, एक आपका कैसा पैरेलल और एक कैसा लेंगे परपेंडिकुलर। तो मैं कहना चाहूंगा बेटा ये जो लो, ये जो आएगा ये आपका कैसा आएगा, बोला सर पैरेलल आ जाएगा, जिसको आपने बोला शेयर, और यहां पे एक यहां पे अगर यहां पे ये बोल दें और यहां पे अगर मैं इसका ये ले लेता हूं तो ये आपका क्या आ जाएगा, बोला सर इसको हम बोल देंगे that means there is a normal, और क्या that means there is a perpendicular, right? हाँ या ना? तो यही चीजें मैंने आप लोगों को दिखाई है। मैंने दो चीजें ली, एक नॉर्मल लिया और एक हमने लिया क्या, शेयर। हमने क्या लिया, शेयर। तो हमने बेटा इस लोड के दो कंपोनेंट ले लिए, एक इसके, एक इसके पैरेलल है और एक इसके क्या है, परपेंडिकुलर है। क्लियर है? अब यहां से आप लोगों को दो चीजें दिखाई दे रही होगी, आपसे लोगों को, आपको यहां पर दो चीजें दिखाई दे रही होगी कि सर इसका मतलब, इसका मतलब जो मेरा Fillet weld है, जो मेरा ट्रांसफर Fillet weld है, ट्रांसफर Fillet weld है वो शेयर करेगा इन दो कंडीशन के अंदर। That means the failure, जो फेल्योर है आपका किसका, ट्रांसफर Fillet weld का। तो जो आपका Fillet weld का जो फेल्योर है वो आपका दो तरीके से होगा। एक बार मुझे बता सकते हैं कौन कौन सा, कौन कौन से तरीके से होगा? बोला सर पहला तरीका, दूसरा तरीके से, मतलब जैसे हमारा जो वेल्ड है वो दो तरीके से फेल कर सकता है। वो क्या कर सकता है? दो तरीके से फेल कर सकता है। तो एक बार मुझे बताए दो तरीके से कैसे कैसे? बोला गुरुदेव दो तरीके से, इस तरीके से। एक तो आपको दिख रहा है कि गुरुदेव शियर लगा है, that means क्या करेगा, एक नीचे से लोड लगेगा। अब इस लोड के दो कंपोनेंट किए, एक इधर लग रहा है तो एक किधर लगेगा? बोला सर एक इधर लग रहा है तो एक किधर लगेगा, इधर लगेगा। एक इधर लग रहा है तो दूसरा किधर लगेगा? बोला गुरुदेव इधर लगेगा। तो that means बोल सकता हूं शियर, मैं बोल सकता हूं शियर। बोला हां sir there is a shear, right. और दूसरा बेटा आपका किधर लग रहा है, किधर लग रहा है? बोला सर इसके परपेंडिकुलर, तो ये इसको क्या करेगा, खींचेगा। ये इसको क्या करेगा, खींचेगा। तो मैं कहना चाहूंगा, तो मैं कहना चाहूंगा कि हमारा जो फेल्योर होगा वो दो तरीके से होगा, एक शियर और एक आपका फेल्योर कैसा हो जाएगा? बोला sir there is a tensile. एक हमारा फेल्योर कैसा हो जाएगा, शियर फेल्योर। एक हमारा कैसा हो जाएगा? बोला sir there is a tensile failure. I hope so आपको यहां तक चीजें क्लियर हुई होंगी कि शियर फेल्योर और टेंसाइल फेल्योर हम लोग क्या कहते हैं। क्लियर है? क्लियर है। अब इस पीएस को, पीएस को बेटा मैं क्या निकालूंगा, पीएस को हम कह सकते हैं, बोला sir P sine theta. PS को हम लोग क्या कहेंगे, बोला सर पी साइन थीटा। और जो पीएन है इसको हम लोग क्या कह देंगे, बोला sir there is a P cos theta, क्योंकि नॉर्मल है, ये क्या है आपका नॉर्मल है, तो पीएन नॉर्मल क्या हो जाएगा, पी कोस थीटा, और पीएस आपका क्या हो जाएगा, that means there is a P sine theta. Clear? तो हम लोग दो फेलियर हमारे पास हो रहे हैं, दो फेलियर हो रहे हैं, बोला sir there is a shear failure और एक हमारे पास कैसा होता है, टेंसाइल फेलियर। तो शियर फेलियर आप कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, बोला sir there is a P sine theta, और ये हमारे पास क्या हो जाएगा, that means there is a P cos theta. Clear है? ठीक है। अब मैं आपको एक बात बताता हूं, अब मैं आपको एक बात बताता हूं कि सर, सर हमारा जो, हमारा जो ट्रांसफर Fillet weld है, हमारा जो ट्रांसफर Fillet weld है, शियर इन दोनों हमारा क्या करेगा, फेलियर इन दोनों में करेगा, बट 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 हम लोग क्या करेंगे, हम लोग क्या करते हैं, इस टेंसाइल फेलियर को हम क्या कर देंगे बेटा, नेग्लेक्ट कर देंगे। हम लोग क्या कर देते हैं, टेंसाइल फेलियर को हम लोग क्या कर देते हैं, नेग्लेक्टेड कर देते हैं। क्यों कर देते हैं नेग्लेक्टेड? हम क्या कर देते हैं, इसको नेग्लेक्ट करते थे, इसको कंसिडर नहीं करते हैं। अब बड़ा, सबसे बड़ा क्वेश्चन यहां पर खड़ा हो जाता है, बोला सर वाई, सबसे बड़ा क्वेश्चन हो जाता है वाई। तो मैं कहना चाहूंगा थोड़े से, थोड़ा, थोड़ी देर के लिए इस क्वेश्चन को अपने दिल के किसी कोने में दबा के रख लो, इसका आंसर मैं आपको अपने आप दे दूंगा।
थोड़ी सी देर के लिए इस क्वेश्चन को आप अपने पास दबा कर रख लो, मैं इसका आंसर आप लोगों को दे दूंगा। तो that mean जब इसको नेग्लेक्ट कर दिया तो बेटा मेरे पास बचा क्या, इसको जब मैंने नेग्लेक्ट कर दिया तो मेरे पास बचा बेटा बचा क्या, बोला सर आपने इसको नेग्लेक्ट कर दिया तो आपके पास बचा क्या, बोला सर आपके पास शियर फेल्योर बचा। आपके पास क्या बचा, शियर फेल्योर। तो मैं अगर शियर फेल्योर निकालूंगा तो मैं बोलना चाहता हूं टाउ आपका क्या हो जाएगा, बोला sir shear force, shear force upon में व्हाट, बोला sir shear area, shear area. तो मैं बोलना चाहता हूं शियर फोर्स आपका क्या आया, बोला सर पी साइन थीटा, और शियर एरिया आपका क्या आया वही, बोला सर एच इंटू एल। ठीक है, एच की वैल्यू आप पीछे पढ़ के आए थे, एच की वैल्यू आप पीछे पढ़ के आए थे क्या, एच की वैल्यू आप पीछे पढ़ के आए थे, वो हम क्या पढ़ के आए थे, बोला sir there is a T into L, यहां पर आप लिख देंगे क्या, sine theta, sine theta cos theta, right. I hope so मैं यहां तक कुछ गलत नहीं होऊंगा, I hope so मैं यहां तक कुछ गलत नहीं होऊंगा। बोला हाँ सर। अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे क्या चाहिए, अब मुझे वो जगह चाहिए जहां पर मेरा मैक्सिमम टाउ जनरेट कर रहा है, जहां पर मेरा शियर स्ट्रेस कहां है, जो मेरा मैक्सिमम शियर स्ट्रेस जहां पर है वहां पर हम देखेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, फॉर फॉर टाउ मैक्सिमम, अगर मुझे मैक्सिमम शियर स्ट्रेस चाहिए कि मेरा maximum shear stress transfer fillet weld के अंदर कहां जनरेट हो रहा है, तो मैं क्या करूंगा, आपको दिख रहा है, आपको दिख रहा है, तो हम लोग क्या कर देंगे, बोला sir D tau is, D tau किसके रेस्पेक्ट, किसके रेस्पेक्ट, थीटा के रेस्पेक्ट डेरिवेटिव कर दो और उसको पुट किसके कर दो, जीरो के। जब आपको डी टाउ थीटा, थीटा के रेस्पेक्ट बेटा इसका डेरिवेटिव करोगे तो आपके पास जो, आपके पास जब मैक्सिमम शियर स्ट्रेस का जो टाउ आएगा, आपका जो टाउ निकल कर आएगा वो टाउ आपका आएगा कितना, that means there is seven sixty seven point five degree Celsius, degree Celsius नहीं, तो that means theta जो आपका आएगा वो कितना आएगा, बोला सर 67.5। That means जो आपका टाउ मैक्सिमम होगा, यानी मैक्सिमम टाउ का प्लेन होगा, वो कहां पर एग्जिस्ट करेगा, बोला sir maximum tau plane, the tau maximum plane exist at theta कितना, जब 76.5 डिग्री आपका होगा तो आपका क्या करेगा, ये मैक्सिमम टाउ करेगा। क्लियर है? I hope so आपको ये चीजें याद हो गई होगी कि ये मुझे है। तो कितना होगा, सेवन। तो ट्रांसफर Fillet weld के लिए थीटा कितना होता है, सेवन सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव, और वहां पर आपने देखा था पैरेलल Fillet weld के अंदर, बोला sir it is 45 degree. Clear? बोला सर थीटा तो मैंने डेरिवेशन नहीं किया बच्चा, मैं सीधा लिख रहा हूं क्योंकि मैंने डेरिवेशन नहीं किया, डेरिवेशन अननेसेसरी हमारा टाइम कंज्यूम करेगा, तो हम लोगों को लिखना है कि थीटा हमारा कितना आएगा। तो मैक्सिमम टाउ प्लेन आपका कब होगा, जब थीटा आपका कितना होगा, 76.5 डिग्री। अब कहेंगे गुरुदेव, अब दूसरा क्वेश्चन ये आ जाता है, तो सर टाउ मैक्स कितना होगा, बोले सर टाउ मैक्स कितना होगा, that means maximum stress induce कब होगा? तो बेटा इस थीटा की वैल्यू आप क्या करो, इस थीटा में, इस थीटा में, इस थीटा में वैल्यू आप पुट कर दो। जब इस थीटा, इस थीटा में वैल्यू आप पुट करेंगे, जब ये थीटा, जब थीटा के अंदर आप वैल्यू पुट करेंगे तो ये आपका आएगा, दैट मींस ये आपका आ जाएगा कितना, 0.828 इंटू टी इंटू एल। ये आपका क्या आ जाएगा, 0.828 इंटू टी इंटू एल। ये आपका क्या आ जाएगा, मैक्सिमम शियर स्ट्रेस। अब कई बुक्स के अंदर, कई बुक्स के अंदर मेरा बच्चा इसको कुछ और तरीके से भी दिया हुआ है। इसको किस तरीके से दिया हुआ है, इस one point, uh, one point two I think कुछ दिया होगा। एक बार मुझे थोड़ा याद, थोड़ा सा भूल रहा हूं मैं, एक मिनट दीजिएगा मुझे। 1.207 पी अपॉन में टी इंटू एल, ये भी आपका क्या दिया है, that mean tau max आपका दिया है। कितना दिया है, बोले सर टाउ मैक्स हम लोगों को दे दिया कितना, इतना हम लोगों को टाउ मैक्स दे दिया है। क्लियर। अब कहोगे सर ये 1.02 कहां से है, कुछ नहीं आया बेटा, 1 बाय 0.82 करोगे तो ये आपका आ जाएगा। तो दोनों तरीके से दे सकता है, घबराना नहीं है, राइट, ठीक है। अब हमारे पास एक और यहां से आ जाता है, जैसा आप लोगों ने वहां निकाला था थीटा ये आ गया। अगर मुझे एच निकालना हो, that mean throat thickness, throat thickness अगर मुझे निकालनी है तो आप क्या करो, थीटा की वैल्यू 76.5 पुट कर दो। तो यहां से जब वैल्यू पुट करोगे तो ये आपका आ जाएगा जीरो, सेवन सिक्स फाइव, कितना आ जाएगा 765 इंटू टी आपका कितना आ जाएगा, दैट मीन्स ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर। तो बेसिकली बेटा ट्रांसफर Fillet weld के लिए आपको क्या करना है, ये दोनों चीजें, ये तीन चीजें जो हैं वो आप लोगों को याद करनी है। Very good Pradeep Kumar ji, very good Pradeep Kumar ji, very good. एक बार जल्दी से बता दीजिए यहां तक चीजें क्लियर है, आर यू गेटिंग मी? एक बार जल्दी से बता दीजिए बेटा यहां तक चीजें क्लियर है, आर यू गेटिंग मी? ये आपके लिए किसके लिए हो जाएगा, बोला sir it is transfer fillet weld. किसके लिए हो जाएगा, ट्रांसफर Fillet weld के लिए हो जाएगा। किसके लिए, ट्रांसफर Fillet weld के लिए हो जाएगा, ठीक है। ऐसा ही अगर मैं पैरेलल Fillet weld की बात करूं, किसकी बात करूं, पैरेलल Fillet weld की बात करूं, तो जल्दी से एक बार रिकॉल कर लीजिए बेटा, पैरेलल Fillet weld को रिकॉल कर लीजिए। थीटा कितना होगा, बोला सर थीटा हमारा होगा 45 डिग्री। अगर हमारा टाओ जो है, अगर हम टाओ देखें तो टाओ मैक्सिमम जो होगा वो हमारा होगा P seven zero seven T into L, right. और जो एच आपका था, एच आपने निकाला zero point seven zero seven T into, sorry into T, right, ठीक है। अब यहां से हम लोग क्या करते थे, मैक्सिमम स्ट्रेंथ और निकाल लेते हैं कि जो आपकी स्ट्रेंथ होगी, जो आपकी स्ट्रेंथ होगी पैरेलल Fillet weld की, वो कितनी थी, then tau permissible, right. बोला सर ये मेरी स्ट्रेंथ थी किसकी, पैरेलल Fillet weld की, और अगर मैं यहां से इसकी ट्रांसफर Fillet weld की निकालूं, ट्रांसफर Fillet weld की निकालूं तो यहां से मेरे पास आ जाएगी eight two eight, eight two eight T L into tau permissible, right. ये हमारे पास आ गई गुरुदेव ट्रांसफर Fillet weld की, ठीक है। तो ये चाहे आप बेटा कंपैरिजन समझ लो, चाहे ये बच्चे आप कंपैरिजन समझ लो, चाहे आप इसको कुछ भी समझ लो, ये दोनों आप लोगों को याद करने हैं। These are the very important, these are the very important. Clear है? क्लियर हो गए यहां तक? एक बार यहां तक चीजें बता देंगे बेटा, यहां तक I hope so आपको चीजें क्लियर होंगी। एक बार जल्दी से बता दें बच्चे, I hope so are you getting me बेटा। ट्रांसफर Fillet weld और ट्रांसफर Fillet weld और पैरेलल Fillet weld के अंदर जो चीजें हम लोगों ने निकाली वो आप लोगों को होप सो याद हो गई होंगी, और किस तरीके से आपने निकाली और कितनी निकाली आपको लोगों को याद हो गई होंगी। क्लियर है? क्लियर है? चलो अब बात ये आती है गुरुदेव, अब बात ये आती है कि सर अभी आपने बोला कि टेंसाइल स्ट्रेंथ को आप नेग्लेक्ट कर दो, टेंसाइल स्ट्रेंथ को आप नेग्लेक्ट कर दो, तो वो थोड़ा सर अब वो, वो जो, वो हमारे मन में जो छुपा के हम लोगों ने रखा था वो थोड़ा सा गुदगुदी सा कर रहा है, उसके बारे में बताओ। तो मैंने बोला बेटा, मैंने बोला बेटा कि अगर ट्रांसफर Fillet weld के अंदर मैक्सिमम टाउ अगर हमको देखना है, मैक्सिमम टाउ अगर मुझे देखना है तो मैं कहना चाहता हूं थीटा हमारा कितना होगा, थीटा हमारा कितना होगा, बोला सर 76.5 होगा, 76.5 होगा। तो मैं बोलना चाहूंगा एक बार आप क्या करो, एक बार आप क्या करो, जो P के अंदर जो PN निकाला था आपने क्या करो, P into cos 67.5 put करो, और एक बार आप क्या करो PS is equals to P sin 67.5 put करो, और मुझे जल्दी से मुझे बताओ किसकी वैल्यू ज्यादा आएगी। एक बार वैल्यू पुट करो और एक बार वैल्यू पुट करके मुझे बताओ किसकी वैल्यू कम आएगी और किसकी वैल्यू ज्यादा आएगी, जल्दी से बताओ। बोला सर निकालने की क्या जरूरत है, निकालने की क्या जरूरत है, जब कोस की वैल्यू ज्यादा होती है तो बोला सर ये कम आएगी, कोस की वैल्यू जब ज्यादा होती है तो ये कम आएगी, साइन की वैल्यू ज्यादा है तो बोला सर ये क्या आएगा, मोर आएगा। जब बेटा इसकी वैल्यू लेस आएगी, इसकी वैल्यू लेस आएगी तो मैं बोलना चाहता हूं ये भी क्या होगा, that means there is a less less stress produce करेगा। जब लेस स्ट्रेस प्रोड्यूस करेगा तो हमारा जो टेकन केयर वाला काम है, हमको फेलियर से बचाना है, that means इसकी वजह से फेलियर तो होगा नहीं, इसकी वजह से फेलियर तो होगा नहीं। That's why इसका जो लोड आएगा, that mean जो स्ट्रेस आएगा वो क्या होगा, ऐसा होगा कि उसको हम क्या कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर सकते हैं। That's why बेटा बेटा मैं इसको क्या कर देता हूं, नेग्लेक्ट कर देता हूं। तो that's means हम लोग क्या करेंगे, शियर लोड लेकर चलेंगे। क्यों? क्योंकि इसका जो टाउ होगा वो ज्यादा आएगा। क्लियर है? I hope so ये प्रॉब्लम भी आपकी क्लियर हो गई होगी। ठीक है, क्लियर है, यहां से आप देख सकते हैं। चलें आगे, चलिए अब बेटा, अब ये जब चीजें मैंने देखी, जब मेरे बच्चे मुझे दो चीजें आई, that means मैं बोलना चाहता हूं आपके पास, मैं इसको ले लेता हूं इक्वेशन नंबर वन, इसको मैं ले लेता हूं इक्वेशन नंबर टू। आपके पास बेटा दो इक्वेशंस आ गई हैं, ठीक है। अब बोला सर इतनी सारी चीजें हम लोगों ने जब कर ली हैं तो मैं एक चीज आपसे पूछूं। मैंने बोला बेटा पूछ, मैंने बोला बेटा पूछ। बोला सर जब दो इक्वेशन ये आई है तो that means ये इक्वेशन हमें बता क्या रही है। मैंने बोला बेटा ये पैरेलल Fillet weld के बारे में बता रही है। बोला ये ट्रांसफर Fillet weld के बारे में बता रही है। बोला हाँ। बोला सर हाँ। Basically sir conclusion that means इसका क्या होगा थोड़ा सा बता सकते हैं? मैंने बोला हाँ बेटा, that means जो तू कहना चाह रहा है तू मुझे सीधा नहीं बता पा रहा, लेकिन मैं तेरे क्वेश्चन को समझ गया कि तू पूछना क्या चाह रहा है, है ना। चल मैं तुझे देखता हूं। मैंने क्या किया, मैंने क्या किया बच्चे, मैंने क्या किया, आपकी जो दैट मीन जो स्ट्रेंथ है ट्रांसफर Fillet weld और जो स्ट्रेंथ है पैरेलल Fillet weld, दोनों को मैंने क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। मैं जो दिखाना चाहता हूं आप देखने की कोशिश करिए। तो ट्रांसफर Fillet weld का हमारा जो आया था वो हमारा आया टाउ परमिसिबल, राइट। बोला हाँ सर। और यहां से हमारा आया 707 TL is a tau permissible. बोला हाँ सर बिल्कुल ठीक है। अगर मैं बच्चे इसको काट दूं, इसको काट दूं, तो मेरे पास यहां पर एक पॉइंट आ जाएगा जिसको हम बोलते हैं that means 1.17। जब इसको यहां पर आप काट देते हैं, जब इसको यहां पर आप काट देंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा? बोला सर ये हमारे पास आ जाएगा 1.17। That means बोला sir what what do you mean by this? तो मैं कहना चाहता हूं बेटा इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब ये हो जाएगा कि ये आपका क्या है 1.17 then parallel fillet weld, there is a parallel fillet weld. I hope so यहां से आप कुछ देख पा रहे होंगे, I hope so engineer हो आप यहां से कुछ देख पा रहे होंगे, ठीक है। नहीं भी देख पा रहे हो तो मैं आपको दिखाऊंगा। बेटा ये आपने क्या देखा? बोला sir there is a strength of transfer fillet weld. बोला sir this is the strength of parallel fillet weld. तो मैं कहना चाहूंगा बेटा स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा, मैं कहना चाहूंगा बेटा स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा, स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा, ट्रांसफर Fillet weld की और, और पैरेलल Fillet weld की। बोला सर ठीक है, बोला सर ट्रांसफर Fillet weld की स्ट्रेंथ ज्यादा। तो मैंने बोला बेटा कितनी ज्यादा, कितनी ज्यादा? तो हम यहां लिखेंगे, हम यहां लिखेंगे कि बोला सर नोट, बोला हम यहां लिखेंगे sir note the strength of, the strength of transfer fillet weld is 17 times more than strength of मैंने क्या बोला? मैंने बोला sir strength of the transfer fillet weld is 17 times more than the strength of parallel fillet weld. बोला हाँ या ना? बोला सर 17 टाइम्स उससे ज्यादा है, 17 टाइम्स उससे ज्यादा है। तो मैं बोलना चाहता हूं point one seven, point one seven that mean 17 time, point point seventeen times उससे ज्यादा है। तो ऑब्वियसली बात है बेटा, तो दैट मींस फेलियर के चांसेस किसके ज्यादा, फेलियर के चांसेस किसके ज्यादा, ट्रांसफर के या पैरेलल के? जल्दी बताओ, फेलियर के चांसेस किसके ज्यादा, किसके ज्यादा? बोला सर फेलियर के चांसेस, फेलियर के चांसेस, ये तो ये कहता है कि हमारा जो फेलियर का चांसेस है वो किसका ज्यादा होगा? बोला सर पैरेलल Fillet weld का है। और मैं बोलना चाहता हूं बेटा जिस, जिसके, जिसके चांसेस ज्यादा फेलियर के होते हैं, जिसके चांसेस ज्यादा फेलियर के होते हो, मैं बोलना चाहता हूं उसी की, उसी का टेकन, उसी का टेक केयर करते हो आप, उसी का, उस, उसी को देखते हो कि उसकी हेल्थ सही रहे, उसी का, उसी को दवाई गोली हिसाब सब कुछ देते हो। बोला हाँ सर डेफिनेटली हम उसी को देते हैं। तो मैं यहां पर एक सबसे बड़ी बात ये लिखूंगा, सबसे बड़ी बात ये लिखूंगा कि जो भी वेल्ड, जो भी वेल्ड आपको डिजाइन, आपको कोई भी वेल्ड डिजाइन करने के लिए दिया हुआ है, कोई भी वेल्डेड जॉइंट अगर आपको डिजाइन करने के लिए दिया हुआ है, तो मुझे एक बार ये बता दीजिए आप कौन से, कौन से, कौन से Fillet weld अगर आपको दिया हुआ है तो किस तरीके से आप डिजाइन करेंगे, उसको क्या मान के चलेंगे, ट्रांसफर Fillet weld मान के चलेंगे या पैरेलल Fillet weld मान के चलेंगे? एक बार जल्दी से मुझे बता देंगे क्या मान के चलेंगे, क्या मान के चलेंगे? बोला सर हम यहां पर मान के चलेंगे कि हमारे पास जो वेल्ड है हम उसको जो design as per design, design of welded joint, design of welded joint as per, as per parallel fillet weld criteria, as well criteria un, uh, क्या नाम है, अनलेस, अनलेस अदरवाइज मेंशन। ठीक है, जब तक वो मेंशन ना करे, क्या बेटा, जब तक वो मेंशन ना करे तब तक आप उसको क्या मान के चलेंगे? बोले सर तब तक हम उसको पैरेलल Fillet weld मान के चलेंगे, उसको हम चेंज नहीं करेंगे। क्लियर है? ठीक है। और आप लोगों ने कई बार देखा भी होगा, आप लोगों ने कई बार देखा भी होगा कि जो न्यूमेरिकल हम लोग करते हैं वहां पर हम लोग पैरेलल Fillet weld को ही लेकर चलते हैं। हम लोग क्या करते हैं, पैरेलल Fillet weld को ही लेकर चलते हैं। तो वो किस लिए लिया जाता है बच्चा, वो किस लिए लिया जाता है? वो बेटा सेफर कंडीशन के लिए उसको पैरेलल Fillet weld का मानकर लिया जाता है। उसको सेफर, उसको सेफर साइड मानकर ही उसको क्या बोला जाता है कि सर सेफ मान के उसको पैरेलल Fillet weld की तरह यूज किया जाता है। तो ये बेटा दैट मींस वो मैंने थोड़ा सा अगर लैंग्वेज ग्रामेटिकल मिस्टेक वगैरह कर दी हो तो कोई बात नहीं, इसके लिए आप ये भी, इसको भी आप नोट लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर लिखना चाहो तो ये नोट आप लिख सकते हो, राइट। तो इसमें क्या लिखा है, the strength of the transfer fillet weld is 1.17 times, क्या बोला, 1.17 times of the strength of the parallel fillet weld as mentioned, as mentioned in section 8.8 ये बुक है, that means book है, the many times, the many times the transfer fillet weld is designed by using, पढ़ने का, design by using the same equation of parallel fillet weld. Transfer fillet weld है फिर भी उसको क्या डिजाइन कर रहा है वो पैरेलल Fillet weld की वजह से। क्यों डिजाइन कर रहा है? For the safer, the such design is on the safer side, क्या बोल रहा है बेटा, for safer side with the additional advantage of the simple calculation, right. Simple calculation के लिए और सेफर के लिए उसको वो डिजाइन करता है। तो एक बार जल्दी से बता दीजिए यहां तक चीजें क्लियर है मेरे बच्चे? I hope so, are you getting me? Clear है? क्लियर है? चलिए अब मैं आपको एक छोटा सा न्यूमेरिकल करवाता हूं, उस न्यूमेरिकल को एक बार कोशिश कीजिए जो न्यूमेरिकल आपके पास कैसे आता है। क्लियर? चलिए चलें आगे। चलिए अब एक छोटा सा न्यूमेरिकल कर लेते हैं ताकि हम लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो, है ना। चलो एक बार कैलकुलेटर की हेल्प, हेल्प आप ले सकते हैं बच्चे, कैलकुलेटर की हेल्प आप ले सकते हैं ताकि आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। कैलकुलेटर की हेल्प आप ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मुझे आंसर करेक्ट चाहिए। मुझे क्या है, आंसर मुझे करेक्ट चाहिए। नीचे कर दूं ना, नीचे दिखेगा नहीं। चलो जरा, चलो ये क्वेश्चन आपके सामने है, जल्दी से मुझे इसको सॉल्व करके बताओ, फास्ट, हरी अप। क्लियर ना? वेरी गुड बेटा। सर आपकी वीडियो एक लेक्चर से कैसे देख सकते हैं? रंजन गुप्ता जी एक लेक्चर से आप ऐसे देख सकते हैं, आप क्या किए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को जब सब्सक्राइब आप करेंगे तो आपको, चैनल सब्सक्राइब करेंगे तो आप प्लेलिस्ट में जाइए। जब आप प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहां पर आपको प्लेलिस्ट मिलेगी UPPSC AE, मेरा बच्चा आपको प्लेलिस्ट मिलेगी UPPSC AE. तो UPPSC AE का जब आप प्लेलिस्ट में देखोगे तो वहां पर आपको machine design का मिल जाएगा, वहां से वन बाय वन आपके लेक्चर हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। और डेली अगर क्लास में आना चाहते हैं तो डेली बेटा सेवन पी एम पर मेरी क्लास चलती है, तो आप आइएगा, ठीक है। चलिए तो एक छोटा सा न्यूमेरिकल है, इस न्यूमेरिकल को एक बार हम देख लेते हैं कि न्यूमेरिकल ये कैसे होगा, राइट। चलिए चलें, चलिए तो बेटा इसने क्या बोला, इसने बोला the steel plate 100 mm wide and the 10 mm thick is welded to the another steel plate by means of a double riveted. क्या बोल रहा है बेटा? This is a double parallel fillet weld. As shown in the figure, the plate are subjected to a static tensile force 50 kilonewton. Determine the required length of the weld if the permissible shear stress in the weld is 94 newton per minute. Right? तो ये आपको क्या बोल रहा है कि हमको लेंथ चाहिए, ये लेंथ आप लोगों को पूछ रहा है। कैसा है? Parallel Fillet weld. नहीं भी पता हो तो हमको क्या लेकर चलना है? पैरेलल Fillet weld को लेकर चलना है। तो बेटा पैरेलल Fillet weld के लिए स्ट्रेंथ आपने क्या निकाली थी? पैरेलल Fillet weld के लिए स्ट्रेंथ आपने क्या निकाली थी? एग्जामिनर का होप याद रखो। तो ये आ जाएगा 0.707 TL into tau permissible. क्या हो जाएगा? टाउ परमिसिबल, राइट। लेकिन आप लोगों को याद हो, आप लोगों को याद हो ये कितने के लिए निकाली थी? एक Fillet weld के लिए या दो Fillet weld के लिए? एक के लिए या दो के लिए? बोला सर ये एक के लिए लगाती, तो दो अगर आ जाते हैं यहां पर कितने वेल्ड हैं? बोला सर दो, तो दो है तो इसको आप मल्टीप्लाई किससे कर दो? टू से मल्टीप्लाई कर दो। बेटा आपका आंसर आ जाएगा। यहां से आप 50 into ten raise to power three put कीजिए, then 707 into thickness आपको कितना दे रखा है? 10 एम एम। एल आपको फाइंड आउट करना है, टाउ परमिसिबल आपको दे रखा है 94। तो मैं कहना चाहूंगा बेटा एल जो है वो आपका 32 समथिंग कुछ आ जाएगा, 37.61, 37.61। वेरी गुड अनूप बच्चा, 37.61 आपका एमएम आपका आंसर आ जाएगा, राइट, क्लियर है। चलिए ठीक है, तो ये तो था गुरुदेव, सिंपल सा क्वेश्चन था, इसमें ऐसा कुछ नहीं था। एक और क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं जिसके अंदर आपको थोड़ा सा वेरिएशन आपको करना होगा, ठीक है। This is the, this is the engineering services question बेटा, ये आपका क्या है? इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है जो आपको बताना है मुझे, जो इसको अंदर आप करना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को एक बार देखिए और इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। पिछले वाले क्वेश्चन के अंदर आप लोगों ने देखा था, पिछले वाले, वेरी गुड वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, पीछे वाले क्वेश्चन के अंदर देखा था आपके पास क्या थे? दो पैरेलल Fillet weld थे, दो पैरेलल थे। लेकिन यहां पर देखो बेटा, यहां पर देखो, अगर मैं बोलना चाहूं, अगर मैं बोलना चाहूं तो ये आपके पास क्या है? आपका पैरेलल Fillet weld भी है और आपका ट्रांसफर Fillet weld भी है, आपका पैरेलल Fillet weld भी है और ट्रांसफर Fillet weld भी है। क्या है? पैरेलल Fillet weld भी है और आपका ट्रांसफर Fillet weld भी है। जब बेटा दोनों, यानी इसको बोलते हैं combine, the combination of transfer fillet weld और combination of transfer fillet weld और parallel fillet weld, ठीक है, दोनों का कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो इस तरीके के क्वेश्चंस को आपको कैसे निकालना है आप देखिएगा बेटा। अब दोनों वेल्ड है, यहां पर एक साथ आप लगा नहीं सकते, तो यहां पे क्या करेंगे, जब आपके पास कॉम्बिनेशन होगा, जब आपके पास कॉम्बिनेशन होगा तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे, P इधर लिखेंगे बेटा strength of parallel fillet weld plus यहां पर लिखेंगे ट्रांसफर Fillet weld, और ये जो P है, ये P क्या होगा, that means there is a total P, ये क्या होगा, टोटल P। इस तरीके से आप वॉल्यूम फॉर्मूला पुट करके आप इसके आंसर आप निकाल सकते हैं। क्लियर है? तो हमको P कितना दिया हुआ है, P हमको कितना दिया है देखो जरा, 85 किलो न्यूटन यहाँ दिया है, तो मैं इसको पुट कर लेता हूं 85 into ten raise to power three, ठीक है, पैरेलल Fillet weld. तो पैरेलल Fillet weld के लिए आपको क्या करना है, क्या करना है, कितने हैं पैरेलल, बोला सर दो पैरेलल फिलेट हैं, तो हम क्या करेंगे two into two into point zero seven zero seven into thickness कितनी दी हुई है, थिकनेस है साढ़े बारह, twelve point five, twelve point five हो गया thickness, and the plate is wide, wide इसके अंदर हम लोगों को नहीं लेना है, हम लोगों को एल निकालना है, हम लोगों को एल निकालना है, राइट। और हमारे पास टाउ परमिसिबल, टाउ परमिसिबल कितना आ जाएगा, टेंसाइल ले लेंगे ना, आ, तो हमारे पास आ जाएगा the tensile shear stress, तो हमारे पास कितना आ जाएगा, there is a सत्तर प्लस प्लस दूसरा भी हम क्या लेंगे, zero seven zero seven into twelve point five, twelve point five, twelve point five, sorry इसके अंदर हम लोगों को ट्रांसफर Fillet weld में एल आ जाएगा two into zero point seven, सत्तर नहीं आएगा ना, यहाँ पर शियर स्ट्रेस लेना है, सॉरी यहाँ सत्तर नहीं आएगा, यहाँ पर सत्तर नहीं आएगा, यहाँ पर आपका आएगा कितना, there is a fifty six, यहां पर आपका कितना आ जाएगा सेवेंटी, उसके बाद एक और सेवेंटी। तो यहां से बेटा आप एल की वैल्यू मुझे निकाल के बताइए कितनी आपकी एल की वैल्यू आएगी। हरिया आप एल की वैल्यू एक बार जल्दी से मुझे बता दीजिए, क्यों, क्योंकि देखो बेटा मैंने आपको बोला था ये हमने लिया था 56, ये आपका क्या है, ये कैसा था, पैरेलल Fillet weld. तो पैरेलल Fillet weld के अंदर हमारे पास यहाँ पर क्या आता है, शियर स्ट्रेस। जब ट्रांसफर Fillet weld के अंदर आप देखोगे तो ये आपका ट्रांसफर Fillet weld है, कैसा लग रहा है, परपेंडिकुलर। तो यहां पर हम लोग ले लेंगे बेटा कैसा, इसने गिवन दिया है टेंसाइल, इसने गिवन दिया है टेंसाइल। तो टेंसाइल और शियर पैरेलल हमेशा आप लोगों को पता है, the parallel fillet weld is also design for, is always design for the shear. अब कहोगे सर यहां पर आपने शियर क्यों ले लिया, वहां पर टेंसाइल क्यों ले लिया? मैंने इसलिए लिया कि पैरेलल Fillet weld, मैंने उल्टा लिख दिया बेटा यहां पर, ये आपका पैरेलल ठीक है, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो that means parallel fillet weld is used for only for shear, लेकिन आपका, लेकिन आपका जो ट्रांसफर फिलेट लीड है वो क्या क्या है, दोनों के लिए अप्लाई हो सकता है। तो that means यहां पर आप टेंसाइल ले लेंगे, राइट। तो जल्दी से एक बार बता दीजिए, 52.8, 49.58, वेरी गुड सुमित भाई, सुमित भाई का आंसर आ गया, very good, there is a 42.11 mm बेटा ये मेरा आंसर आ जाएगा। एक बार सॉल्व कर लीजिए अनूप भाई, विपिन, अनूप विपिन कहीं प्रॉब्लम हो रही है, I hope so. 42 1.6 mm आ तो रहा है सबका, कोई प्रॉब्लम हुई? ये बेटा आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है, ये आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज शायद 2002 में आई थिंक पूछा गया था, ठीक है। ये आपका इंजीनियरिंग सर्विसेज का क्वेश्चन है। और कोई बात नहीं, अभी मेरा वेल्डेड ज्वाइंट कंप्लीट होने दो, वेल्डेड ज्वाइंट मेरा कंप्लीट होने दो, तब मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे क्वेश्चंस किए जाते हैं। और आपको जितना मैंने करवाया, जितना मैंने आपको करवाया, एक क्वेश्चन रह जाए तो मुझे बता देना। और इतना तो मुझे विश्वास है जितना मैंने आपको पढ़ाया होगा, और एक बार आप खुद भी लगा के देख लेना, इतना मैं कहता हूं, ठीक है। मैं नहीं कहता कि बहुत अच्छा पढ़ाता हूं, मैं नहीं कहता बेटा मैं बहुत अच्छा पढ़ाता हूं, लेकिन इतना पढ़ा देता हूं कि मेरा बच्चा इंजीनियरिंग सर्विसेज तक का क्वेश्चन बना लेता है, ठीक है। आई होप सो, ठीक है। तो 42.126 मेरा बच्चा यहां पर आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? तो आई होप सो आज के लिए इतना काफी है। कल हम लोग बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं। Love from the Ketan sir team, thank you so much, thank you so much भाई, ठीक है, thank you so much. Clear? चले तो मैं कहना चाहूंगा बेटा these are the riveted joint. तो कल मैं बेटा वेल्डेड जॉइंट को कंप्लीट कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास अब बट वेल्ड बचा है सिर्फ, और एक बार छोटा सा बट वेल्ड भी हम कर लेंगे। बट वेल्ड बचा, बट वेल्ड के बाद छोटे से फॉर्मूला आते हैं कि ट्रांसफर अगर हो तो कैसा होगा, बेंडिंग होगा तो कैसा होगा, वो हम देख सकते हैं, हमारा काम हो जाएगा। क्लियर है? तो आज के लिए इतना काफी है बेटा। कल हम मिलेंगे, कल सभी लोग अच्छे से जितना आज मैंने पढ़ाया सारा प्रिपेयर करके आइएगा, और बाकी हम लोग कल देखते हैं, ठीक है। और जितना पढ़ाया बेटा उसको रिवीजन करते रहेगा, क्यों? क्योंकि मैं एक दिन आपका टेस्ट ले लूंगा और उस दिन मैं देख लूंगा कि मेरा बच्चा कितना पढ़ रहा है, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफी है, कल मिलते हैं, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार and thank you so much.